हेलो दोस्तों, प्रतियोगिता दर्पण करंट अफेयर्स सीरीज़ में आज हम लोग खेल से संबंधित जितने भी यहाँ पे करंट अफेयर्स दिए रहते हैं उन्हें कंप्लीट करेंगे। इससे पहले हमने नेशनल, इंटरनेशनल और बाकी जितने भी आर्थिक वाणिज्यिक क्षेत्र से रिलेटेड करंट अफेयर्स दिए रहते हैं हमने उन्हें कंप्लीट कर लिए हैं। तो अप्रैल वाली सीरीज़ में आज की ये लास्ट वीडियो होगी, तो चलिए हम देखते हैं। इससे पहले हमने आर्थिक परिदृश्य वगैरह को देख लिया है, तो हम आप देखेंगे अपने आगे के आज के टॉपिक को, यानी खेल से रिलेटेड जो भी करंट अफेयर्स होते हैं उनको कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे खेलकूद वाला सेक्शन आ गया जिसमें एथलेटिक्स से जुड़े हुए करंट अफेयर्स, हॉकी, क्रिकेट, इसके अलावा जो भी इम्पोर्टेंट दिए हुए हैं उसको कंप्लीट करेंगे। लेकिन उससे पहले चलिए हम यहाँ पे आपके लिए एक क्वेश्चन लेके आए हैं जिसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगर आपको उसके आंसर नहीं आते हैं तो कोई बात नहीं, हम वीडियो के एंड में आपको उसका आंसर प्रोवाइड कर देंगे। तो चलिए हम प्रश्न देखते हैं। हमारा प्रश्न है, 23 मार्च 2023 को किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी को एशियन हॉकी फेडरेशन का एथलीट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है सविता पुनिया, वंदना कटारिया, सलीमा टेटे या रानी रामपाल। तो फटाफट आप इसके आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। चलिए हम देखते हैं अपने आज के टॉपिक्स को। इस सीरीज़ में यानी अप्रैल की सीरीज़ में आज हम लोगों का लास्ट वीडियो होगा दोस्तों। बाकी के सारे हमने पहले की वीडियोस में कंप्लीट कर लिए हैं, तो आप ज़रूर देखेंगे। पहला टॉपिक है एथलेटिक्स से जुड़ा हुआ करंट अफेयर्स। यहाँ पे दिया हुआ है न्यू दिल्ली मैराथन 2023 सबसे पहला जो इसमें स्थान प्राप्त किया है उसमें तीन पुरुष रहे हैं और इन्होंने एशियाई खेलों के लिए अर्हता भी प्राप्त कर लिया है। न्यू दिल्ली में 26 फरवरी 2023 को संपन्न अपोलो टायर्स न्यू दिल्ली राष्ट्रीय मैराथन दौड़ में पुरुष वर्ग में सेना के तीन धावकों ने दो घंटे पंद्रह मिनट में दौड़ पूरी करके एशियाई खेलों के लिए अर्हता प्राप्त की। वहीं महिलाएं धावकों के बारे में धावकों के बारे में देखें तो उन्होंने इस अर्हता को प्राप्त नहीं किया है और जो इनके लिए समय था वो दो घंटे फोर्टी सेवन मिनट्स था। चलिए आगे देखेंगे अगर हम, तो ये दोनों हैं मान सिंह और ज्योति गवाते, जिन्होंने प्रथम स्थान प्राप्त किया है इसमें। तो चलिए इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पे जो चार्ट दिया हुआ है उसके माध्यम से अच्छे से पढ़ लेंगे। विजेताओं के नाम एक दृष्टि में यहाँ पे दिए हुए हैं। प्रथम स्थान पे पुरुष में मान सिंह हैं और इन्होंने जो समय लगाया है यहाँ पे कोष्ट में दिया हुआ है। साथ ही महिला वर्ग में प्रथम स्थान पे ज्योति गवाते हैं, इनके द्वारा जो समय लगाया गया वो यहाँ पे ब्रैकेट में दिया हुआ है। फिर उसके बाद हम द्वितीय स्थान की बात करें अगर तो ए बी बेलियप्पा हैं महिलाओं में, अश्विन जाधव तृतीय स्थान पे कार्तिक कुमार और वहीं तृतीय स्थान में महिलाओं में जिंगमन डोलमा है।
यहाँ पे हम देखेंगे अब हॉकी से रिलेटेड करंट अफेयर्स। महिलाओं की सीनियर राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2022। हॉकी इंडिया की महिलाओं की तेरहवीं सीनियर राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप आंध्र प्रदेश के काक काकीनाडा में 15 से 26 फरवरी 2023 को संपन्न हुआ है। इस खिताब को महाराष्ट्र को हराते हुए मध्य प्रदेश ने जीत लिया है और तीसरा स्थान झारखंड ने बनाया है। अगला है क्रिकेट से रिलेटेड वेस्ट इंडीज और दक्षिण अफ्रीका महिला त्रिकोणीय श्रृंखला। तो भारत वेस्ट इंडीज और दक्षिण अफ्रीका की महिला त्रिकोणीय श्रृंखला चल रही थी, जिसमें कि यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका और भारत के बीच में फाइनल मैच हुआ। ईस्ट लंदन में ये खेला गया जो फाइनल मैच हुआ था और साथ ही यहाँ पे भारतीय महिला को पाँच विकेट, भारतीय टीम को पाँच विकेट से हराकर दक्षिण अफ्रीका ने यह श्रृंखला जीत ली थी। इस श्रृंखला में भारतीय टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर थी और भारत की दीप्ति शर्मा को श्रृंखला में सर्वाधिक नौ विकेट लेने का श्रेय प्राप्त हुआ है। उन्हें प्लेयर ऑफ the series भी घोषित किया गया है। चलिए आगे है भारत ऑस्ट्रेलिया टेस्ट श्रृंखला। यहाँ पे बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए चार टेस्ट मैचों की श्रृंखला खेलने के लिए ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम फरवरी मार्च 2000 फरवरी से मार्च 2023 में भारत के दौरे पर थी और चार टेस्ट मैचों की श्रृंखला के दो मैचों ही फरवरी के अंत तक खेले गए और साथ ही यह दोनों ही मैच जीतकर चार मैचों की इस श्रृंखला में दो की बढ़त भारतीय टीम ने बना ली। यह दोनों ही मैच रोहित शर्मा के नेतृत्व में भारतीय टीम ने तीसरे ही दिन जीत लिए थे। रोहित शर्मा क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक बनाने वाले भारतीय टीम के पहले कैप्टन हैं। तो ये क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्ज़ाम में, यहाँ पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। चलिए अगला है भारतीय टेस्ट, वही है, यहाँ पे उसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। भारतीय टेस्ट टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने 10 फरवरी 2023 को नागपुर में 120 रन की पारी खेली और टेस्ट क्रिकेट में उनका यह नौवां शतक था। इसके साथ ही ऐसे पहले भारतीय कप्तान वह हो गए हैं जिन्होंने कप्तान रहते हुए क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक बनाए हैं। तो ये ज़रूर आप याद रखेंगे गाइज, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है हमारे लिए। न्यूजीलैंड इंग्लैंड टेस्ट श्रृंखला। न्यूजीलैंड के दौरे पर इंग्लैंड की क्रिकेट टीम ने दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला खेलने के लिए न्यूजीलैंड का दौरा फरवरी 2023 में किया। दोनों टीमों ने इस श्रृंखला का एक एक मैच जीता, जिससे यह टेस्ट श्रृंखला एक एक से बराबर रही। अगला है फॉलो ऑन मिलने के बाद न्यूजीलैंड विजय दर्ज करने वाली चौथी टीम बनी।
फरवरी 2023 में इंग्लैंड न्यूजीलैंड टेस्ट श्रृंखला के वेलिंगटन में खेले गए दूसरे मैच में फॉलो ऑन का सामना न्यूजीलैंड ने किया, जिसके बाद भी मैच में वापसी करते हुए न्यूजीलैंड 28 फरवरी को यह टेस्ट एक रन से जीत गया। टेस्ट क्रिकेट के 146 वर्षों के इतिहास में यह चौथी बार रहा। ऐसा हुआ कि फॉलो ऑन का सामना करने के बाद भी किसी टीम ने मैच में विजय दर्ज किया है, तो ये भी इम्पोर्टेंट हो सकता है, ठीक है। 1894 और 1981 में इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध तथा 2001 में भारतीय टीम ने इंग्लैंड के विरुद्ध ऐसी सफलता प्राप्त की थी। और चौथी बार कब हुआ? चौथी बार हुआ जब न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच मैच हुआ फरवरी 2023 में, जिसमें न्यूजीलैंड ने जीत हासिल की। आगे देखेंगे टेस्ट क्रिकेट में दूसरी बार एक रन से विजयी। 28 फरवरी 2023 को न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम ने वेलिंगटन में इंग्लैंड के विरुद्ध श्रृंखला का दूसरा टेस्ट मैच केवल एक रन से जीता। टेस्ट के फोर्टी वन, वन फोर्टी सिक्स ये तो हमने कर लिया, शायद लगता है ये दोबारा से यहाँ पे आ गया है, ठीक है। कोई मैच, कोई टेस्ट मैच एक रन के अंतर से जीता गया। इससे पूर्व 1993 में वेस्ट इंडीज ने एडिलेड टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया को एक रन से हराकर अपनी विजय दर्ज की थी। देखेंगे अगला, शुभमन गिल जनवरी 2023 के लिए ICC cricket of the month बने हैं। भारत के युवा क्रिकेटर हैं शुभमन सिंह और इन्हें आईसीसी ने जनवरी 2023 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरुषों में सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर यानी male cricketer of the month नामित किया है। वहीं महिला खिलाड़ियों के लिए यह सम्मान इंग्लैंड की ग्रेस स्कीवेंस को दिया गया है। यह, वह यह सम्मान पाने वाली सबसे युवा महिला क्रिकेटर बन गई हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे। चलिए, रणजी ट्रॉफी 2022-23 सौराष्ट्र दूसरी बार विजेता। बीसीसीआई की प्रथम श्रेणी क्रिकेट की एटी रणजी ट्रॉफी के लिए विभिन्न टीमों के बीच मुकाबले 13 दिसंबर 2022 को 20 फरवरी 2030 तक खेले गए। बीबीसीआई, बीसीसीआई से संबंध 38 टीमें इस टूर्नामेंट में शामिल रही। टूर्नामेंट के फाइनल में स्थान बनाने वाली दो टीमें सौराष्ट्र एवं बंगाल थी। दोनों के बीच फाइनल मैच 16-19 फरवरी 2023 को कोलकाता में खेला गया, ईडन गार्डन्स में, ठीक है। और यहाँ पे जो हमने अभी अभी न्यूज़ पढ़ा ना कि टेस्ट क्रिकेट में सबसे कम रनों से जीत, तो यहाँ पे बताया गया है कि ये जीत कब कब हुई है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको।
तो चलिए हम आगे चलते हैं, देखते हैं अपने अगले टॉपिक को। तो यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे थे, ईडन गार्डन्स पर खेले गए इस मैच की चौथे ही दिन सौराष्ट्र ने नौ विकेट से इसे जीत लिया। सौराष्ट्र ने दूसरी बार यह ट्रॉफी जीतने में सफलता प्राप्त की है। इससे पूर्व 2019-20 में बंगाल को हराकर फाइनल में सौराष्ट्र ने यह ट्रॉफी को जीता था। इस टूर्नामेंट में सौराष्ट्र की टीम के कप्तान जयदेव उनादकट थे। उन्हें ही फाइनल मैच का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी प्लेयर ऑफ the match घोषित किया गया था। टूर्नामेंट के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार सौराष्ट्र को ही अर्पित वासवादा को मिला है। टूर्नामेंट में सर्वाधिक 990 रन कर्नाटक के मयंक अग्रवाल ने बनाए हैं और सर्वाधिक विकेट लिया गया है यहाँ पे 50 विकेट श्रेय, जो कि केरल से सॉरी केरल से बिलोंग करते हैं जलज सक्सेना, इन्होंने ये विकेट लिया है सबसे ज़्यादा। आईसीसीआई की दूसरी विश्व विश्व टेस्ट चैंपियनशिप जो हुई है वो इक्कीस से तेईस का जो हुआ है, फाइनल सात से ग्यारह जून को ओवल में होगा। आईसीसी की दूसरी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021-23 का फाइनल मैच लंदन में ओवल के मैदान में सात से ग्यारह जून 2023 को खेला जाएगा। जून में टेस्ट रैंकिंग की दो शीर्ष टीमों के बीच यह मुकाबला खेला जाएगा। आईसीसी की पहली टेस्ट चैंपियनशिप 2019-21 का फाइनल 18 से 23 जून 2021 के साउथैम्पटन में भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया था, जिसमें भारतीय टीम को आठ विकेट से हराकर न्यूजीलैंड ने इस खिताब को जीता था। तो ये आप याद रखेंगे कि जो आईसीसी की दूसरी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप है उसका फाइनल जून में कहाँ पे खेला जाएगा, तो ये ओवल के मैदान में खेला जाएगा। अगला है महिलाओं का टी ट्वेंटी विश्व कप 2023। ऑस्ट्रेलिया छठी बार यहाँ पे विजेता बनी है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के महिलाओं के आठवें टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में 10 से 26 फरवरी 2023 को हुआ। भारत और पाकिस्तान सहित कुल 10 टीमों ने इसमें भाग लिया, तो 10 टीमें शामिल थी। टूर्नामेंट के फाइनल में स्थान बनाने वाली दो टीमें ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका थी। 26 फरवरी को केपटाउन में खेले गए फाइनल में मेजबान दक्षिण अफ्रीका को 19 रनों से हराकर ऑस्ट्रेलिया ने यह टूर्नामेंट जीतने में सफलता प्राप्त की। ऑस्ट्रेलिया ने छठी बार यह टूर्नामेंट जीतने में सफलता प्राप्त की है। इस खिताबी विजय के लिए 10 लाख डॉलर की जो राशि है वो विजेता टीम को दी गई है, जबकि उप विजेता जो कि दक्षिण अफ्रीका है उसको 5 लाख डॉलर मिले हैं। टूर्नामेंट की सर्वाधिक सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का जो पुरस्कार है वो ऑस्ट्रेलिया के एस्ले गार्डनर को मिला है। टूर्नामेंट सर्वाधिक 230 रन दक्षिण अफ्रीका के लारा वोलवार्ट ने बनाए हैं, जबकि सर्वाधिक 11 विकेट लेने का श्रेय स्विट्जरलैंड के सोफी एक्लेस्टोन को प्राप्त हुआ है। इस टूर्नामेंट में भारतीय टीम का नेतृत्व हरमनप्रीत कौर ने किया, ये याद रखेंगे। और भारतीय टीम सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया से पराजित हो गया था। अगला है यहाँ पे वही बताया गया है महिलाओं की टी ट्वेंटी विश्व कप के आयोजन और उनके विजेता के बारे में बताया गया है। तो किस वर्ष में कहाँ पे आयोजन हुआ यहाँ पे ये बताया गया है। तो 2023 का आप देख लेंगे कहाँ हुआ था, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया। और यहाँ पे जो विजेता भी है वो दक्षिण सॉरी ऑस्ट्रेलिया रहा और दक्षिण अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये खेला गया था। पहला कहाँ हुआ था, 2009 में हुआ था और ये इंग्लैंड ने इसकी मेज़बानी की थी, विजेता भी इंग्लैंड ही रहा था और न्यूजीलैंड यहाँ पे उपविजेता रहा था। चलिए आगे देखेंगे बैडमिंटन से रिलेटेड सीनियर राष्ट्रीय badminton championship Yonex Sunrise eighty fourth senior राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप का आयोजन पुणे में 22 से 28 फरवरी 2023 को संपन्न हुआ। इसमें पुरुष और महिला वर्ग के एकल खिताब क्रमशः मिथुन मंजूनाथ और अनुपमा उपाध्याय ने जीते हैं। 28 फरवरी को मिथुन मंजूनाथ ने फाइनल मुकाबले में प्रियांशु राजावत को हराकर पुरुषों का एकल खिताब यहाँ जीता। वहीं महिलाओं के एकल खिताब के लिए आकर्षी कश्यप को फाइनल में हरियाणा के 18 वर्ष की अनुपमा उपाध्याय ने हराया। पुरुषों का युगल खिताब जो है वो कुशल राज और प्रकाश राज की जोड़ी ने फाइनल में अंकेसन शेट्टी और दीप रामबिया की जोड़ी को हराकर ये जीता है। वहीं महिलाओं की युगल गायत्री गोपीचंद व ट्रीसा जॉली की जोड़ी ने काव्या गुप्ता और दीप शिखा सिंह की जोड़ी को फाइनल में हराकर जीता है। इस टूर्नामेंट का मिश्रित युगल खिताब हेम नागेंद्र बाबू, कनिका और कनिका कंवल की जोड़ी ने सिद्धार्थ इलोंगे और खुशी गुप्ता की जोड़ी को फाइनल में हराकर जीता है। इस चैंपियनशिप के जो विजेता हैं उनके नाम यहाँ पे दिए हुए हैं चार्ट में। तो सबसे सही रहता है कि हम आसानी से चार्ट पढ़ लें। देखिए, पुरुष एकल में विजेता मिथुन मंजुनाथ हैं, उपविजेता प्रियांशु रजावत है। महिला में विजेता अनुपमा उपाध्याय हैं, उपविजेता आकर्षी कश्यप हैं। पुरुष में विजेता एस कुशल राज और एस प्रकाश राज हैं, उपविजेता अंकेसन शेट्टी और दीप राविया है, रामबिया, ठीक है।
तो वैसे ही महिला युगल की यहाँ पे दी गई है गायत्री गोपीचंद और ट्रिसा जॉली। उपविजेता काव्या गुप्ता, दीप शिखा सिंह, ठीक है। मिश्रित हेम नागेंद्र बाबू और कनिका कंवल, उपविजेता सिद्धार्थ इलोंगे और खुशी गुप्ता, ठीक है। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। कतर ओपन 2023 मैथ्यू एबडेन के साथ भारत के रोहित बोपन्ना का युगल खिताब। 11 से 25 फरवरी 2023 को कतर ओपन टेनिस ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू एबडेन के साथ जोड़ी बनाकर भारत के रोहित बोपन्ना पुरुषों के युगल खिताब के विजेता रहे हैं। एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दोहा में संपन्न इस टूर्नामेंट का पुरुषों का एकल खिताब रूस के डेनियल मेदवेदेव ने फाइनल में ब्रिटेन के एंडी मुरे को हराकर जीता। इस टूर्नामेंट के महिलाओं के एकल खिताब के लिए पोलैंड की ईगा स्वियाटेक ने अमेरिका की जेसिका पेगुला को फाइनल में पराजित किया, जबकि युगल खिताब जेसिका पेगुला को कोको गॉफ की अमेरिकी जोड़ी के नाम ये रहा था, ठीक है। अगला है हैंडबॉल के बारे में। तो हैंडबॉल के संचालन के लिए भारत में दो संस्थाओं के कार्यरत होने के कारण अंतर्राष्ट्रीय हैंडबॉल संघ यानी इंटरनेशनल हैंडबॉल एसोसिएशन आईएचए ने देश के इस खेल की गतिविधियाँ बंद कराने की धमकी भारतीय ओलंपिक संघ यानी आईओए को फरवरी 2023 में दी है। भारतीय ओलंपिक संघ की प्रेषित एक पत्र में अंतर्राष्ट्रीय हैंडबॉल संघ के महानिदेशक ने कहा है कि उनकी ओर से मोहन भारत में जगमोहन रॉय की अध्यक्षता वाले हैंडबॉल एसोसिएशन ऑफ इंडिया को मान्यता प्राप्त है, जबकि भारतीय टी भारतीय ओलंपिक संघ ने दिग्विजय चौटाला की अध्यक्षता वाले हैंडबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया को मान्यता दी है। आईएचएफ के अनुसार एक देश में दो संघों द्वारा खेल गतिविधियाँ नहीं संचालित की जा सकती हैं। ऐसे में यह मामला आईएचएफ की काउंसलिंग को भेजकर इंडिया में हैंडबॉल गतिविधियों को बंद करा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखेंगे, कंट्रोवर्सी है तो हो सकता है एग्ज़ाम में यहाँ से प्रश्न आ जाए। पांचवें Khelo India youth games Madhya Pradesh की मेज़बानी में संपन्न हुआ और ये तीस से ग्यारह तीस जनवरी से ग्यारह फरवरी 2023 तक चला है मध्य प्रदेश की मेज़बानी में। सत्ताईस खेल की स्पर्धाएँ इस बार इस खेल में शामिल थी। इससे पूर्व 2022 जून हरियाणा ने मेज़बानी की थी। चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स की कुल 25 आ, गेम यहाँ पे थी। पांचवें खेल में जोड़े गए दो नए खेल कयाकिंग और कैनोइंग थे। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि कौन से गेम जोड़े गए हैं। कयाकिंग और कैनोइंग जोड़े गए हैं। तेरह दिन तक चला ये मैच, जिसमें छप्पन स्वर्ण, पचपन रजत और पचास कांस्य सहित सर्वाधिक एक सौ इकसठ पदक जीतकर महाराष्ट्र ने इस बार पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है।
यह तीसरा अवसर है जबकि महाराष्ट्र का पदक तालिका में शीर्ष स्थान रहा और 2019-20 में क्रमशः दूसरे और तीसरे खेलों में यूथ इंडिया गेम्स में भी भारतीय सॉरी महाराष्ट्र का पदक तालिका में शीर्ष स्थान रहा था। यहाँ पे चार्ट दिया हुआ है, हम देख सकते हैं। पहले स्थान पे महाराष्ट्र है, फिर हरियाणा है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है और न्यू दिल्ली है। तो जो महाराष्ट्र ने जितने पदक जीते हैं ना हमारे लिए वो भी इम्पोर्टेंट है, तो ये भी आप ज़रूर याद रखेंगे। छप्पन स्वर्ण, पचपन रजत और कांस्य पचास, कुल मिला के एक सौ इकसठ, ठीक है। खेल में नई युवा प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से पहले खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेज़बानी दिल्ली के द्वारा की गई थी और ये कब आयोजित किया गया था? जनवरी से फरवरी के बीच में 2018 में कराया गया था। इस समय इन्हें खेलो इंडिया स्कूल गेम्स कहा जाता था और अगली बार से ही इनका नाम खेलो इंडिया यूथ गेम्स कर दिया गया। अब आते हैं हम अपने प्रश्न पे। प्रश्न था 23 मार्च 2023 को किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी को एशियन हॉकी फेडरेशन का एथलीट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे गाइज ऑप्शन दिया हुआ है, हम देख लेते हैं। सविता पुनिया, वंदना कटारिया, सलीमा टेटे और रानी राज रानी रामपाल। तो ये राइट आंसर हो जाएगा option number C, Salima Tete को दिया गया है, बनाया गया है एथलीट एम्बेसडर। यहाँ पे थोड़ा सा हम डिटेल भी देख लेंगे। तो एशियन हॉकी फेडरेशन यानी एएचएफ की एथलीट एम्बेसडर नियुक्ति में भारतीय खिलाड़ी नियुक्त भारतीय महिला खिलाड़ी का नाम सलीमा टेटे। कार्यकाल का दो वर्षों का होगा, 25 मार्च 2023 से 25 मार्च 2025 तक का। नियुक्ति 23 मार्च 2023 को की गई है। यह नियुक्ति कहाँ की गई है? यह नियुक्ति की गई दक्षिण कोरिया में मुंग्योंग में आयोजित एएचएफ कांग्रेस के दौरान। तो ये चीज़ भी याद रखेंगे कि इस बार एएचएफ कांग्रेस का जो आयोजन किया गया था वो दक्षिण कोरिया के मुंगयोंग में किया गया था। तो गाइज़ आज का जो भी सेशन था हमने कंप्लीट कर लिया है। I hope अगर आ, आपको अच्छा लगा होगा तो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।